अनंतम शुक्राना गुरुजी महाराज का जो फिर से आज सेवा बख्शी है। और जैसे गुरुजी महाराज करते हैं, कहते हैं कि सत्संग सुनने वाले का भी भला और सत्संग करने वाले का भी भला, तो सब का कल्याण ही कल्याण है। और गुरुजी महाराज के साथ तो हर पल शुक्राना ही शुक्राना है। क्यों? क्योंकि गुरुजी महाराज की ब्लेसिंग्स ही इतनी है ऑल ओवर, हर पल हर पल। और जब हमें हमें लाइफ में जब कहीं लगे कि हम अटक गए हैं या हमें कुछ समझ नहीं आ रहा या हमें ऐसे लगे कि हमारे अकॉर्डिंगली वो काम नहीं हो रहा, तो आप ये समझ लीजिए कि उसमें भी कोई ना कोई गुरु जी की बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स ही छुपी हुई हैं। तो हमेशा हमें अपने गुरु जी का शुक्राना ही अदा करना चाहिए। लख लख शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना। गुरु जी की आ, हम क्या ही वड्याई करें, आ, हमारे पास इतने लफ्ज़ नहीं है कि हम गुरु जी की महिमा का इतना गुणगान कर सकें। और आ, पर फिर भी जैसी गुरु जी की आज्ञा है हम वैसे वैसे ही करेंगे, क्योंकि उसी में ही हमारा भला है और उसी में सबका भला है। कहते हैं ना, जिसके कानों में भी पड़ जाए वो वाणी, उनका भी भला है। आ, तो मुझे कुछ जो दिखाई दे रहे हैं आइकॉन्स, उसमें मुझे कंचन आंटी आप भी दिखाई दे रहे हो, जय गुरु जी। श्याम अंकल भी दिखाई दे रहे हैं, जय गुरु जी अंकल, और सबको, बाकी सबको भी जय गुरु जी। तो कमेंट्स नहीं आ रहे हैं तो इसलिए मैं अपनी तरफ से सबको जय गुरु जी बोल रही हूँ और लख लख शुक्राना गुरु जी का। तो सत्संग देखिए, ये ना नोटबुक लगा रखी है सत्संग की, इसमें ना क्या होता है कि जो जो कभी कभी क्या होता है कि हम हमारे माइंड से ना स्किप हो जाता है, हमें ध्यान नहीं रहता, हमें समझ नहीं आता, ठीक है, कि क्या बोलें या क्या प्रिपेयर करें, आप प्रिपेयर कर ही नहीं सकते, ठीक है। पर गुरु जी महाराज इतने प्यारे हैं ना, जब आप बैठ जाते हैं तो ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली अपने आप ही you know मन में विचार आते रहते हैं। सुनीता आंटी जय गुरु जी, आ, मेरी मम्मी है <laughs> तो मैं उनको आंटी बोलूँगी, सुनीता आंटी <laughs> जय गुरु जी। तो संगत जी मुझे माफ़ कर देना अगर मैं किसी को बिल्कुल भी रिप्लाई नहीं कर पा रही और देख भी नहीं पाऊँगी यहाँ से। तो सबको सबको सारी प्यारी प्यारी संगत को जय गुरु जी जो भी जुड़ रहे हैं। तो क्योंकि हम एक फैमिली बन जाते हैं, हम एक you know हम एक आ, मतलब एक मिलजुल के हम एक फैमिली बन जाते हैं, एक दूसरे के साथ हम लोग चलते हैं और एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, एक दूसरे का इतना ख्याल, क्योंकि संगत कहते हैं ना, संगत में ही गुरु जी का वास है। और गुरु जी बहुत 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 खुश होते हैं जब हम एक दूसरे के साथ मिल के चलते हैं और एक दूसरे का ख्याल करके चलते हैं। और जैसे मैं कल के सत्संग में शेयर कर रही थी, I think दो दिन पहले जब सत्संग शेयर किया कि जैसे कहते हैं एक जोत से जोत हम जगाते हैं, तो जैसे ये एक दिया है छोटा सा, तो जब हम दीपावली पे, क्योंकि दीपावली आने भी वाली है और सबको मैं एडवांस में पहले ही विश कर देती हूँ, सबसे पहले गुरु जी आपको हैप्पी दिवाली और सारी संगत को भी हैप्पी दिवाली, दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। वैसे पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि जब से गुरुजी आ, कहते हैं ना कि जब बस आप गुरुजी के बारे में सोचते हैं, गुरुजी का जो हाथ हमारे सर पर है, एवरी डे is Diwali, रोज़ दिवाली होती है, कोई स्पेसिफिक दिन नहीं होता। मन में कहते हैं ना यहाँ पे दिया जो दिया जगता है, तो ऐसे ही तो गुरुजी कहते हैं कि दिए के साथ दिया जगाएं तो क्या होता है कि दी, दिए जो जिससे हम दिया, जैसे मान लीजिए आगे के आगे हम दिया जगा रहे हैं एक दिए से, तो दिए की लौ कम थोड़ी ना हो जाती है, उल्टा रोशनी बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, तो सब कुछ सुंदर हो जाता है और इतना लाइट ही लाइट हो जाती है, सुंदर सुंदर हो जाता है सब कुछ। तो वैसे ही हम, हम सबको मिलके साथ चलना है। तो संगत जी, जब मैं स्टार्टिंग में थोड़ा सा शुरू से शुरू करते हैं, गुरुजी हमेशा कहते हैं शुरू से शुरू करते हैं, है ना। तो जैसे कि जब हम जुड़ते हैं गुरुजी महाराज के साथ तो हमें इतना नहीं पता होता है, हमें कुछ नहीं पता होता कि हम आ, मतलब क्या है, आ, किससे पूछें, किससे बात करें, क्या पूछें, है ना, कुछ नहीं पता। लेकिन आ, हमें हमेशा थैंकफुल होना चाहिए आ, उन लोगों का जो हमें गुरुजी महाराज तक पहुंचाते हैं। तो ऐसी मेरी फ्रेंड है, तो मैं जब भी मैं जब भी मैं सोचती हूँ तो मेरे चाहे जितनी मर्जी मन में खटास हो, चाहे हमारी आपस में लड़ाई हुई हो या कोई बात हुई हो या मुझे, मुझे उसकी कोई बात ना अच्छी लगी हो उससे मेरी, लेकिन मन में हमेशा एक जो रहता है ना कि उसने नाम लिया था और कहते हैं ना कि ज़रिया बनाते हैं गुरुजी किसी के थ्रू कि, कि ज़रिया बनता है, तो मन में से हमेशा एक खुशी ही निकलती है, मन में हमेशा एक ब्लेसिंग ही निकलती है, शुक्राना। और उसको भी, उसके लिए भी मेरे मन से हमेशा शुक्राना ही निकलता है कि शुक्राना। मेरी एक फ्रेंड है शैली, दिल्ली में रहती है, और उसके मुंह से निकला था कि यहाँ पे कोई गुरु, गुरुजी हैं। और आप देखिए संगत जी, देखिए कैसी गुरुजी की माया है, उसके थ्रू मैंने सुना, लेकिन आज तक, आज तक अभी तक वो गुरुजी के दर्शन करने नहीं जा पाई है। क्यों? क्योंकि जब तक गुरुजी की आज्ञा नहीं होएगी। देखिए गुरुजी की जब आज्ञा होगी तो ही जा पाएगा। और मैं पंजाब में हूँ और वो दिल्ली में बैठी है, ठीक है। तो मैं इसमें कोई वो नहीं कर रही हूँ कि, कि you know proud, I am not being like proud नहीं वो कर रही हूँ, ईगो नहीं रख रही हूँ। इसमें गुरुजी की आज्ञा है कि जब आज्ञा होगी तभी गुरुजी महाराज आपको उस दर पर बुलाएंगे। तो बहुत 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 भाग्यशाली है वो दर जब, जब हम जुड़ते हैं। आप ये सोचिए, गुरुजी कहते हैं ना कि जो सामने से भी निकल जाता है उसका भी कल्याण हो जाता है, तो अंदर जो जिसने माथा टेक लिया उसका कल्याण ही कल्याण है। आपके भाव मैटर करते हैं, भाव, भाव अंदर से मैटर करते हैं। तो मैं उसको कितनी बार बोलती हूँ, तो वो साईं भक्त है, शुरू से साईं बाबा को मानती है।
तो मैं उसको कितनी बार कहती हूँ तू जा, तू क्यों नहीं जाती, तू क्यों नहीं जाती। देखिए आज्ञा है गुरुजी की कि जब गुरुजी आज्ञा देंगे तो वो जा पाएगी, और वो बिल्कुल पास में रहती है, जबकि बिल्कुल पास, लाइक अगर वो मेट्रो पकड़े और वो वहाँ जाएगी। लेकिन ये मेरे गुरुजी की माया है, पता नहीं वो जानते हैं कि कब किसको कैसे बुलाना है। और कितने लोग मेरे अराउंड मैंने देखा है कि अगर गुरुजी की आज्ञा नहीं होएगी तो नहीं होएगी। तो हमें हमेशा गुरुजी को बहुत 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 शुक्राना करना चाहिए, थैंकफुल होना चाहिए। और गुरुजी ये भी सिखाते हैं कि जो तुम्हें जो चीज़ मिली होती है सबसे पहले तो उसके लिए तुम शुक्राना करना सीखो, उसके लिए थैंकफुल होना सीखो जो तुम्हारे पास है। अगर गुरुजी हैं तो सब हैं, सब। एक दिन मेरे मुंह से संगत जी वैसे ही निकल गया था, आ, मैं गुरुजी महाराज के चरणों में बैठी थी और आ, मेरे मन में आया कि गुरुजी जब सब प्रॉब्लम चल रही थी तो कोई नहीं आया, बस आप ही आए। ये ये लफ्ज़ थे, ये लाइन थी। और साथ ही देखिए गुरुजी ने रिप्लाई किया, बस नहीं सब, जब मैं हूँ तो सब है। गुरुजी ने बस बस को सब में बदल दिया, कहते बस नहीं सब, जब मैं हूँ तो सब है। तो हमें ये मान के चलना चाहिए कि गुरुजी हैं तो सब हैं। तो गुरुजी अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो हमें क्षमा कर देना, और मन में ऐसा कभी कोई भाव नहीं आए, हमारे मन में कोई ईगो नहीं आए, हमारे में कभी भी कभी भी कोई ऐसा कोई भाव मन में नहीं आए कि आ, मतलब किसी के लिए भी हम किसी का मन ना दुखाएं। बस यही मन में बात आनी चाहिए, क्योंकि ये बात गुरुजी को बिल्कुल बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। सबसे बड़ी ये चीज़ है कि गुरुजी को ये चीज़ बिल्कुल नहीं अच्छी लगती कि अगर हम किसी का मन दुखाएं। क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मैं गुरुजी से बोल रही थी, गुरुजी आपकी सेवा कैसे करूँ मैं, ऐसे बैठी थी और गुरुजी के, और जैसे हम बैठते हैं सुबह शाम गुरुजी महाराज को और माथा टेकते हैं, प्रार्थना करते हैं, और जब हम बैठे तो मैंने कहा गुरुजी आप बताइए कि हम आपकी सेवा कैसे करें। तो क्या गुरुजी ने बोला मेरी सेवा जगत सेवा, मतलब अगर तुम अपने कर्मों से अपने वचनों से सबको मतलब किसी को हार्म नहीं करो और ये सोचो कि सब में मैं ही बसता हूँ तो वो मेरी ही सेवा है। अगर आप सामने वाले को सोचोगे, मान लीजिए अगर ये मैं मैं भी इस चीज़ पे काम कर रही हूँ, मतलब गुरु जी महाराज इस चीज़ पे काम कर रहे हैं, मेरे पे भी लगे हुए हैं, वो काम कर रहे हैं। वो कैसे? आ, क्योंकि जैसे ही हमारे मन में कोई भी नेगेटिव थॉट आता है या हमारे मन में कभी भी किसी के लिए कोई भाव आता है कि उसने ऐसा कर दिया हमारे साथ, तो ऑटोमेटिकली माइंड में गुरुजी ये डाल देते हैं भाव कि सामने हर जगह मैं ही हूँ, उसमें भी मैं ही हूँ। तो अगर आप ये सोच के चलिए कि अगर सामने वाले में भी गुरुजी का ही रूप है, शिव रूप है, क्योंकि गुरुजी तो साक्षात शिव है ना, तो अगर सब में वो हैं तो इसका मतलब हमारे अंदर ही कोई कमी होगी जो हमें ठीक करनी है, हमारा ही परसेप्शन रॉन्ग होगा, या अगर उस आ, उन्होंने सामने वाले ने अगर आपको हर्ट किया है, that means उसमें ही कुछ लर्न करने के लिए होगा, उसमें कुछ सीखने के लिए होगा जो शायद हमें अभी नहीं समझ आ रहा है, लेकिन शायद लेटर ऑन समझ आ जाए बाद में जब गुरुजी की आज्ञा होगी, लेकिन आता ज़रूर है समझ। तो गुरुजी का जो ब्लेस करने का तरीका होता है ना, बहुत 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 अलग होता है, बहुत डिफरेंट होता है। वो कभी-कभी हमें, मतलब कभी-कभी हमें कहते हैं ना कि जैसे हम चल रहे होते हैं रास्ते में, ठीक है, और हमें नींद आ, आने वाली होती है। मान लीजिए कि आप चल रहे हैं अपने पाथ पे और अचानक से आप टकराने वाले होते हैं, या मान लीजिए गाड़ी भी चला रहे हैं, ठीक है, तो गुरुजी महाराज कहते हैं ना एक पत्थर आगे आ जाएगा, वो आपको जगा देंगे। तो वो जो पत्थर होता है, हमें लगता है हमें चोट लग गई, ओहो हमें ये हो गया वो हो गया, लेकिन वो गुरुजी का तरीका होता है कि उठो, वो जगाने का उनका तरीका होता है कि उठो, समझो, अब टाइम है कि अब तुम संभल जाओ। तो, तो ऐसा कितनी बार हुआ है लाइफ में, ऐसा कितनी बार हुआ है। हाँ, मुझे ऐसा लगता था कि ओहो ये क्या हो गया, मुझे ऐसा लगता था कि अब तो कुछ बचा ही नहीं है, या मतलब मैं तो कुछ कर ही नहीं सकती, या हर वक्त अपने आप को कोसते रहना, या जो भी है, मतलब ऐसा लगता था कुछ नहीं है, जब आप हार चुके होते हो बिल्कुल, ठीक है। तो गुरु जी का ना ब्लेसिंग, जो ब्लेस करने का तरीका होता है ना, बड़ा ही डिफरेंट होता है। हमें लगता है हमारा, हमको तो आ, मतलब सामने वाले ने धोखा दे दिया, हमारे साथ बुरा कर दिया, वो सामने वाला नहीं होता है, कोई नहीं होता है, वो सिर्फ उस, उनमें भी गुरु जी ही समाहित होते हैं। कोई नहीं होता है आपको दुख देने वाला, ये आपकी खुद की सोच होती है, आपका खुद का मन होता है, और ये गुरु जी का ब्लेस करने का और आपको सिखाने का तरीका होता है। एवरीवेयर is गुरु जी। अगर हर तरफ गुरु जी की एनर्जी है, अगर हम ये मानते हैं कि हर जगह गुरु जी हैं, इधर भी उधर भी उधर भी उधर भी, सामने पीछे सब जगह, तो फिर तो सब में ही गुरु जी हैं। तो ऐसा ही मेरे साथ हुआ कि जब कुछ नहीं था स्टार्टिंग में, जब मैंने मैंने बताया ना आपको कि मैं मेरी फ्रेंड के मुंह से निकला कि कोई गुरुजी हैं और गुरुजी ने बुलाना था, और गुरुजी ने आ, मतलब क्या क्या बोलूँ, उस दिन को मैं जब याद करती हूँ, ब्लेस्ड ब्लेस्ड, जब गुरुजी ने आ, कहते हैं ना कि मैंने बस उन उसके मुंह से निकला और मैंने बस ये मन में बोला कि गुरुजी आप मुझे भी बुलाइए, मुझे लंगर प्रसाद खाना है, मेरे मुंह से ये निकला था। उसने बोला कि लंगर प्रसाद जो खाता है तो मैंने सुना है कि उसका बड़ा ही कल्याण होता है। और मैंने कहा कि ये नहीं बोला कि गुरुजी मुझे आपके दर्शन करने, सॉरी गुरुजी, मैंने ये बोला मुझे भी लंगर प्रसाद खाना है। और गुरुजी ने और गुरुजी ने बुलाया और मैं आगे फरीदाबाद गई और फरीदाबाद में मैं अपनी मासी के घर गई और साथ ही वहाँ पे कोई इनविटेशन था कि रात को सत्संग है तो वहाँ पे आओ, तो मैं उनके साथ वहाँ चली गई। देखिए कितना ब्यूटीफुली सब कुछ गुरुजी ने प्लान किया होता इतने सुंदर तरीके से।
इतना इतना सुंदर। और हम सुबह से ही तैयार होने शुरू हो गए कि जाना है जाना है जाना है। और मुझे याद है छोटी सी बेटी को मैंने गोदी में उठाया हुआ और हम शाम का टाइम था, I think सात, साढ़े सात बज रहे थे और हम दर्शन करने के लिए गुरुजी के गए और और लंगर प्रसाद का मन था ना मेरा, और लंगर प्रसाद गुरुजी ने इतना डिवाइन लंगर प्रसाद, इतना डिवाइन लंगर प्रसाद कि मैं क्या ही बताऊँ। और संगत जी मैं झूठ नहीं बोलूँगी, मतलब सारा फिनिश कर लिया था। और जो मेरी कज़न की बेटी है वहाँ पे ना वो उस उस दिन मतलब मैं क्या बताऊँ आपको कि इतना सुंदर आ, मतलब आ, ऐसी थाल सजी हुई थी और उसके अंदर सब था, पालक पनीर और वो आ, मूंगी की दाल का हलवा, बहुत मेरा फेवरेट, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मेरी जो कज़न की बेटी है ना वो लंगर प्रसाद खा रही थी तो उसने बचा दिया। अब कहते हैं यदि अपना जो प्रसाद होता है ना वो खुद ही खाना होता है, लेकिन बिलीव मी मुझे उस टाइम कुछ नहीं पता था कि खुद ही खाना होता है या किसी का नहीं खाना होता है, और मैंने वहाँ से उठा के भी खा लिया। तो मुझे गुरुजी क्षमा करें, लेकिन ये सच है कि <laughs> क्योंकि उस टाइम हमें नहीं पता होता कि कुछ नहीं पता था, क्योंकि वहाँ पे हम मतलब नीचे थे सारे लोग और ऊपर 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 जितना ज़्यादा हम जा रहे थे तो ऊपर थोड़े कम संगत बैठी थी और सब अपना अपना पाठ मंत्र जाप चल रहा था। और मैं सोच रही थी यहाँ तो मंत्र जाप चल रहा है, शिव जी का ओम नमः शिवाय, मैं कहा यहाँ तो शिव जी का पाठ हो रहा है मन में, लेकिन बड़ा अच्छा लग रहा था, सुकून मिल रहा था। और मेरी बेटी बहुत तंग कर रही थी, बहुत ज़्यादा वो रो रही थी, परेशान हो रही थी, तो उसको ले लेके मैं घूम घूम भी रही थी। हाँ, लेकिन लंगर प्रसाद पूरा फिनिश कर लिया, शुक्राना गुरु जी। और एक I think एक गुड़ गुड़ का टुकड़ा था, वो मैंने वो अपने पर्स में रख लिया था और फिर मैंने घर आके शायद वो भी खा लिया था। तो ब्लेसिंग्स, ब्लेसिंग्स आपके मन में भाव आए और वो गुरु जी पूरे कर देते हैं। मन में शुद्धता के साथ, मन में सच्चाई के साथ, ऑनेस्टी के साथ आपका कोई भी भाव आए, कोई भी, वो गुरुजी पूरा करते हैं। और ये तो, ये तो डिवाइन भाव है ना, ये, ये तो गुरुजी खुद ही जगाते हैं मन में कि गुरुजी दर्शन चाहिए, ये तो गुरुजी खुद जगाते हैं। अ, पहला कमेंट मुझे अभी नज़र आया है, Sonu uncle, Sonu aunty, I don't know, मुझे दिख नहीं रहा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। तो ये जो मन में भाव होता है ये तो गुरुजी लाते हैं ना कि दर्शन करने बुलाएंगे तो वही ना, सबब तो वही बनाएंगे। और आप बिलीव कीजिए दूर दूर तक कहीं जाने का, दर्शन पे कहीं जाने का कोई था ही नहीं, मतलब कोई, कोई वे नहीं था, मतलब हम नहीं जा रहे थे फरीदाबाद, हम यहाँ पंजाब में हैं और कोई प्रोग्राम नहीं था दूर दूर तक। और उस टाइम ना, लेकिन ये है ना कि गुरुजी की प्लानिंग पहले से ही शुरू हो जाती है संगत जी, पहले से ही शुरू हो जाती है प्लानिंग, काफ़ी पहले से, लाइक हमारी सोच से पहले, बहुत पहले शुरू हो जाती है गुरुजी की प्लानिंग।
तो जब गुरुजी की प्लानिंग शुरू हो चुकी थी, उन्होंने बुलाना था, <clears throat> उस टाइम मैं ना टैरो रीडिंग्स बहुत सुनती थी। बीना आंटी जय गुरुजी, प्रिया आंटी जय गुरुजी, स्नेहा आंटी जय गुरुजी, सबको जय गुरुजी। अब कमेंट्स मुझे शो हो रहे हैं। तो <clears throat> उस टाइम देखिए, मैं आपको बोल रही थी कि प्लानिंग जो होती है ना वो बहुत पहले से शुरू हो चुकी होती है। तो फिर क्या हुआ, उस टाइम, हाँ उस टाइम मुझे गुरुजी टैरो सिखा रहे थे और आ, मैं पूरा दिन रीडिंग्स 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 सुनती रहती थी, सुनती रहती थी, अब इन्वॉल्व रहती थी। तो वो रीडिंग सुनते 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 देखिए अब ये भी तो डिवाइन है ना, everything is divine, angel numbers triple seven खोई रहती थी इसमें, प्रिपेयर करना शुरू कर देते हैं। और गुरुजी ने फिर फिर वो ना एक कहते हैं ना, एक जैसे आपके लिए वो बनाना शुरू कर देते हैं वो कि आ, मतलब पाथ जैसे कहते हैं कि आपने आना है, सब कुछ करना है, this is all pre like decided by Guruji. वो जो प्लानिंग होती है ऑलरेडी वो काफ़ी पहले से शुरू हो गई होती है, वो हमें समझ नहीं आ रही होती। तो आ, जब उस टाइम हाँ मैं बात कर रही थी कि मैं टैरो टैरो बहुत सुनती होती थी, तो उसमें ना एक ही बात सुनती थी ऑलवेज, रीडिंग सुनती थी, करती थी, तो हर वक्त एक ही भाव आता था, हर वक्त एक ही चीज़ सुनती थी, you have to travel, you have to travel, you have to travel. And I use to say my mother, मैं अपनी मम्मी को बोलती थी कि हमने जाना है कहीं, ट्रैवल करना है। और बिलीव मी उस टाइम सर्कमस्टांसेस इतने बुरे थे, इस इतने ख़राब चल रहे थे, क्योंकि पर्सनल इश्यूज चल रहे थे या जो भी है, तो उस टाइम समझ नहीं आती थी क्या करें कैसे करें, मन भी नहीं करता था कहीं जाने का। लेकिन एक बात बस मन में आती थी कि मम्मा चलो, it's like a divine, ऐसे लगता है कि कॉलिंग है, ऐसे लगता है। और उसमें आता था कि it's going to be very good for you, आप जाइए, आप ट्रैवल कीजिए, long you know distance travel करके आइए। जैसे तैसे करके मैंने अपनी मम्मी को बोला कि चलो let's go Delhi, मतलब दिल्ली। तो आ, बड़े मंदिर नहीं, क्योंकि उस टाइम अभी पता नहीं था, तो क्योंकि गुरुजी ने तो पहले बताना था ना। देखिए बड़े मंदिर फिर भी नहीं गए थे। और आ, ये फर्स्ट टाइम जब आ, दिल्ली गए और अपनी फ्रेंड के मुंह से सुना, और आ, क्या कहते एक हफ्ते का ट्रिप था। और फिर उसके बाद अपनी मेरी फ्रेंड दिल्ली रहती है, और फिर दिल्ली से फिर फरीदाबाद गए, और फरीदाबाद में फिर गुरुजी ने लंगर प्रसाद खिलाया। लेकिन बड़े मंदिर नहीं, कहते हैं ना भाग भागों वाला होता है इन ज, वही पर्सन जो बड़े मंदिर दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं। तो बहुत ब्लेस्ड, तो उस टाइम नहीं हुए दर्शन, हाँ लेकिन दर्शन ही है क्योंकि गुरुजी महाराज ने लंगर प्रसाद खिलाया, वहाँ पे सत्संग चल रहा था, वो अटेंड किया और वो करके वापस आ गए। अब क्योंकि वो चीज़ नहीं है ना, अभी बिल्डअप नहीं हुआ है, अभी आपके अंदर वो चीज़ नहीं आई है, अभी आपने सरेंडर नहीं किया है, अभी आपको नहीं पता कि वो महाशिव हैं, मतलब मैं अपनी बात कर रही हूँ, अभी मुझे नहीं पता था।
ये मैं 2019 की बात कर रही हूँ, अभी कुछ नहीं पता था कि ये तो साक्षात भोलेनाथ हैं, शिव हैं, शंकर हैं, जिनको मैं ढूंढ रही हूँ, जिनको मैं मतलब कहती हूँ ना कि गुरु होने चाहिए, गुरु होने चाहिए, ये वही तो है। उस टाइम नहीं पता, नहीं पता। लेकिन फिर जब गुरुजी ने आ गई वापस, तो फिर गुरुजी ने कहते हैं ना अपना काम करना शुरू कर दिया। मतलब आ, हर चीज़ जैसे कहते हैं ना हेल्थ पे, आ, मेरे ओवरऑल काम पे, मेरी पर्सनालिटी पे, जैसी मैं सिचुएशन में थी, सब कुछ चेंज करना शुरू कर दिया। फिर भी समझ नहीं आ रहा, फिर भी कुछ समझ नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि आ, क्योंकि मैं भूल गई कि मैं वहाँ से लंगर प्रसाद खा के आई हूँ। मैं संगत जी बिलीव मी, या ये कह लीजिए कि ये गुरु जी का ही कोई वे होता है, जैसे उन्होंने माइंड में से हटा ही दिया कि मतलब कुछ नहीं, बस मैं अप, अपना काम करती जा रही हूँ, सीखती जा रही हूँ, मुझे सिखाई जा रहे हैं, मुझे सेल्फ डिपेंडेंट बनाई जा रहे हैं, मुझे सब कुछ शो करते जा रहे हैं। तो मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें you know life में होने लग गई। कुछ चीज़ें ऐसी हो रही थी जो मुझे लग रहा था ये तो अच्छा ही नहीं है, ये मेरे साथ क्यों हो गया, मतलब आ, आ, कि मैंने सोचा कि ऐसा हो जाए वैसा हो जाए, लेकिन वो नहीं हो पाया। या मुझे ऐसा लगा कि नहीं नहीं you know कि मेरे साथ, मतलब ऐसा लग रहा था कि लाइफ सब कुछ चल भी रहा है लेकिन कुछ है, कुछ मिसिंग भी है, ठीक है। तो गुरुजी ने रियलाइज़ करवाना शुरू किया। तो फिर आ, मतलब फिर क्या हुआ जी कि संगत जी मुझे धीरे धीरे जैसे कहते हैं ना मन में आ, कि आ, मतलब धोखा मिला, आ, पता चला कि नहीं आपको किसी से कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना है। आ, मैं सिंगल मदर हूँ और मैं सोच रही थी कि जैसे मम्मी पापा सब आ, सोचते हैं कि नहीं नहीं ऐसा हो जाए वैसा हो जाए, और मैं डिपेंडेंट होना शुरू की। मेरे को लगा हाँ ठीक है वो ठीक ही सोच रहे होंगे, मुझे सेटल डाउन हो जाना चाहिए, मुझे ये कर देना चाहिए। एक्सपेक्टेशंस हम रखना शुरू कर देते हैं सामने वाले से। लेकिन गुरुजी महाराज की प्लानिंग कुछ और ही थी और उन्होंने वो चीज़ मुझे दिखानी थी, रियलिटी। तो इसमें सामने वाले की तो कोई गलती है ही नहीं, इसमें सामने वाले का तो कुछ है ही नहीं, कसूर है ही नहीं। इसमें यह है कि गुरु जी की प्लानिंग है, वो आपको सिखाना चाहते हैं। तो उस टाइम हमें क्या लग रहा होता है, ये क्या हो गया, ऐसा ही हमारा वर्ड निकलता है, भगवान मेरे साथ ही ऐसा क्यों करते हैं। और लेकिन फिर बाद में, बाद में संगत जी जब गुरु जी ने आंखें खोली ना, और आज का वो दिन है, आज मैं thank you, शुक्राना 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 ही मुंह से निकलता है हर हर वक्त, क्योंकि उस टाइम अगर वैसा ना होता तो आज मैं ऐसी नहीं होती। आज जिस जगह पे गुरुजी ने मुझे आ, मतलब लेके आए हैं, मैं वहाँ ना होती।
तो गुरुजी का लख लख शुक्राना, कहते हैं गुरुजी हमेशा शुरू से शुरुआत तो वहीं से माइंड पे वो चीज़ आ रही है। तो फिर गुरुजी, और जब जब कहते हैं ना कि ठोकर खाओ, जैसे ठोकर खाई और फिर गुरुजी ने हाथ भी रख लिया बड़े प्यार से, गिरने भी नहीं दिया। ठोकर भी लगी लेकिन गिरे भी नहीं, बड़े प्यार से संभाल भी लिया। ये तुम्हें मैंने आंखें खोलने के लिए तुम्हें ये जो पत्थर आया था ना, ये इसलिए था, अब संभल जाओ। तो मैंने तो बस वो समझ आ गई मन में। बस वहाँ से फिर कहते हैं ना कि वो जो एक अवेकनिंग आपके अंदर से शुरू हो जाती है, और वो कौन करते हैं? वो हमारे Guruji Maharaj. New birth, health wise भी सब कुछ, हेल्थ वाइज भी पता नहीं क्या क्या इश्यूज चल रहे थे अंदर, गुरुजी ने ठीक किए। जैसे ही आए गुरुजी महाराज, जैसे ही गुरुजी महाराज का स्वरूप आया, सत्संग के थ्रू सुना, और आ, मैं आंटी का बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ, मोनिका आंटी का, जिन्होंने सबसे पहले आ, मतलब मुझे वो जानते भी नहीं, कुछ नहीं, तभी कहते हैं ना गुरु संगत सबसे प्यारी, जानते भी नहीं मुझको, और फटाफट गुरु जी का स्वरूप भेज दिया वहाँ से। और जैसे ही गुरु जी महाराज आए घर में, यकीन मानिए संगत जी कि वो एक डिवाइन पल होता है कि आपकी लाइफ, बस ये होता है कि उस टाइम आप अभी इतने लाइक थोड़ा होता है ना कि विश्वास नहीं कर पाते, भरोसा नहीं कर पाते, और, और गुरु जी हर पल हर पल हमें बचाते हैं, चाहे हमारी हेल्थ है, चाहे हमारी आ, कहते हैं ना कि घर की कोई प्रॉब्लम है, फाइनेंशियल इश्यूज़ है, बच्चों की प्रॉब्लम है, कुछ भी है, कुछ भी है, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी कुछ भी प्रॉब्लम है, वो सब गुरु जी ठीक करते हैं। तो जितना भी हम जितना भी हम गुरु जी का शुक्रिया अदा करें उतना कम है। और फिर उसके बाद सब कुछ शुरू हो गया, कैसे चैनल स्टार्ट हो गया, कैसे सब कुछ हो गया, ये सब गुरु जी की कृपा है सब कुछ। कैसे उन्होंने मुझे धीरे धीरे ठीक किया, कैसे उन्होंने आ, आ, क्या कहते हैं वो आ, जो लोटा होता है आ, वो बख्शा कि इसमें पानी पियो हर पल, सत्संग इतने सारे सुनाए, क्या करना है क्या नहीं करना, कैसे अपने आप को you know धीरे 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 गलतियां भी करते रहते हैं साथ साथ, क्योंकि इंसान है वो भगवान है, और वो बस उन, वो माफ़, क्योंकि उनका इतना विशाल हृदय है, वो साथ साथ समझाते भी रहते हैं, माफ़ भी करते रहते हैं। बस एक चीज़ जो इतने टाइम में जो मुझे लगता है कि बस हमें सबको नहीं करनी चाहिए कि हमें कभी गुरु जी के ऊपर शक नहीं करना चाहिए, चैलेंज नहीं करना चाहिए गुरु जी को कभी भी कि हाँ आप ऐसा करेंगे तो हम मानेंगे, नहीं। हर पल हर पल इतना अटूट विश्वास और भरोसा होना चाहिए हर पल कि बस। तो कहते हैं ना कि सारा कुछ गुरुजी कैसे ठीक करते गए, कैसे संभालते गए, कैसे सब कुछ, ये मुझे खुद को भी नहीं पता चला। मैं छोटी छोटी चीज़ों के लिए परेशान होती थी, मेरी बेटी का स्कूल, उसकी फ़ीस, ये वो सब कुछ गुरुजी ने कैसे संभाल लिया मुझे खुद को भी नहीं पता चला।
सो अनंतम शुक्राना गुरु जी का, बहुत बहुत लाख लाख शुक्राना। अभी कल का मैं आपको एक सत्संग सुनाती हूँ। देखिए ये तो बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं कि आपको लाइफ में क्या करना है, आपका क्या पर्पस है, आप, आपका काम कैसा होगा, बड़ी बड़ी या हेल्थ, वो तो गुरु जी कहते हैं ना, गुरु जी के लिए ये सब एक चुटकी का काम है। मेन काम क्या है, मेन बात क्या है कि आपका, हमारा गुरु जी के ऊपर विश्वास कितना है, हम सरेंडर करें, हम भरोसा करें। गुरु जी कहते हैं कि मैं तो हमेशा ही गिविंग हूँ, मैं मतलब वो तो हमेशा ही अपनी संगत को ब्लेस ही ब्लेस करते हैं, ब्लेस ही ब्लेस करते हैं, पर हमें रिसीव भी तो करना आना चाहिए ना। और वो भी गुरु जी ने बहुत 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 अच्छे तरीके से समझाया, बहुत अच्छे से। देखिए संगत जी, उस दिन मैं गुरु जी के सामने बैठी हुई थी, तो गुरु जी ने बोला कि सुबह बैठी हुई थी तो <clears throat> आंखें बंद करके बैठी, तो गुरु जी कह रहे हैं कि कभी उसको देखा है मैग्नेट को, चुंबक को, कहते हैं वो क्यों अट्रैक्ट करती है अपनी तरफ, because बहुत ज़्यादा रिसेप्टिव होती है, बहुत ज़्यादा रिसेप्टिव। तो हमको भी रिसेप्टिव होना है। किस लिए? गुरु जी की ब्लेसिंग्स के लिए, उनके आशीर्वाद के लिए, कि जो भी गुरु जी महाराज दे, जो भी, ये सोचो कि वो ब्लेसिंग ही है। गुरु जी महाराज जो भी हमको हमारी लाइफ में बख्शेंगे वो ब्लेसिंग ही होगा, वो कुछ गलत नहीं होगा, वो सही ही होगा। ये सच है संगत जी। क्यों? क्योंकि आ, या तो उसमें आपके लिए कोई मैसेज होगा, या उसमें आपका कोई आ, कुछ गुरुजी ने कोई मेजर चेंज लेके आना होगा आपकी लाइफ में, इसलिए वो आपको समझा रहे हैं। तो हर जो भी चीज़ आ रही है आपकी तरफ, आपको होल हार्टेडली उसको एक्सेप्ट करना है। सो अनंतम अनंतम शुक्राना। तो कल क्या हुआ जी संगत जी, कितने छोटे छोटे सत्संग होते हैं। आ, कल हम मार्केट गए तो <clears throat> मेरा बहुत मन था, आ, बहुत ज़्यादा मेरा मन हो रहा था कि आ, कुछ मीठा लेके जाएं। आगे पीछे हम लेके जाते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि हम देर हो रही होती है ना, तो हम फटाफट घर आ गए। तो मेरा बहुत मन था कि मीठा आ, कुछ लेके आते घर। तो अचानक से <clears throat> अच्छा हम घर वापस आ गए और मन कर रहा था कि कुछ मिठाई खाएं, है ना। तो आप देखिए, यकीन मानिए, हम रात को, जैसे हम अभी आए हैं शाम के टाइम है ना, सात साढ़े सात बज रहे होंगे, और साथ ही हमारी बेल रिंग होती है, डोर बेल, और क्या कहते हैं <clears throat> एक साथ वाले कॉर्नर पे एक आंटी रहते थे, और वो आ गए और वो फटाफट आके ना मिठाई लेके आ गए, गुलाब जामुन, और वही मन था। और जिस देखिए आप कोइंसिडेंस, ये क्या कहेंगे आप, कोइंसिडेंस देखिए, ये कोइंसिडेंस नहीं है, ये गुरु जी की ब्लेसिंग्स हैं। और देखिए जहाँ जिस मतलब जो है ना जहाँ से मेरा मन था मिठाई की शॉप, वहीं से, और वहीं से वो मिठाई आती है और वो उसी टाइम आ जाते हैं, कहते हैं हम पहले भी आए थे लेकिन आप लोग घर पे नहीं थे तो हम लोग बेल रिंग करके चले गए। और उसी टाइम मतलब गुरु जी इतनी नेड़े होके, इतनी पास होके हमारी बात सुनते हैं, कोई भी बात हो, कोई भी बात हो, जरिया कोई भी बन सकता है, जरिया कुछ भी कोई भी बन सकता है। गुरु जी इज़ डिवाइन लाइट, और किसी के भी थ्रू किसी कोई भी जरिया बन सकता है कि गुरु जी महाराज आपको आ, आपको ब्लेस करने का। ये मत सोचिए कि आ, ऐसे या वैसे या ये अच्छा ये नहीं वो नहीं, नहीं, कोई भी तरीका गुरु जी किसी भी रूप में आके आपको ब्लेस करके जा सकते हैं। और ऐसे ही संगत जी एक मैं आपको अपनी आ, मेरी आ, मासी हैं उनका सत्संग सुनाती हूँ। तो क्या हुआ कि जैसे अब ये मिठाई की बात है, आ, वैसे तो आ, अपना सत्संग वो कभी खुद भी शेयर करेंगे, लेकिन उन्होंने मुझे सुनाया तो मैं आपको बता रही हूँ। बड़ा ही अच्छा। उस दिन क्या हुआ जी कि आ, मेरी मासी घर में थोड़े से आ, मतलब आ, क्या बोलूँ लाइक कि जैसे कई बार होता है ना कि हम घर में होते हैं तो हम थक जाते हैं काम कर करके, तो हमारा मन नहीं होता है। तो उस दिन क्या हुआ कि घर पे कोई नहीं था, तो मासी कहते कि आ, अंकल और मासी ही थे घर पे, और आ, क्या कहते हैं उस दिन उनका खाना बनाने का मन नहीं था, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि आ, मतलब कुछ बनाने का मन नहीं हो रहा था, आ, भूख तो लग रही थी, मन तो कर रहा था कुछ खा लें, लेकिन आ, अच्छा अंकल कुछ आ, लेने गए लेकिन उनको उनको कुछ अच्छा नहीं लगा, तो वो वापस आ गए और उन्होंने बोला कि चलो फ्रूट्स ही खा लेते हैं, मन नहीं कर रहा, वैसे भी कौन सा कोई घर पर है। और आप देखिए कहते कि सडनली कहते दो ढाई बज रहे होंगे और बेल रिंग होती है उनके घर की, और बेल रिंग हो गई और मासी ने दरवाज़ा खोला तो आंटी एक थी सामने, वो भी गुरुजी को ही मानते हैं, आगे उनके रिलेटिव है वो, और वो इतना सारा गुरुजी का लंगर प्रसाद लेके खड़े हुए। तो मासी बिल्कुल हैरान हो गए, वो कहते ये तो कहते मैं बड़े मंदिर पता नहीं मतलब वो कहीं गए थे, संगत पे गए थे वो और सत्संग में, और वहाँ से कहते वो मैं आपके लिए लेके आई हूँ और अब मैं आपको फटाफट से ना एक दो फुल्के भी बना देती हूँ। तो वो कहते हैं मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा था, I was in shock कि मतलब गुरुजी कैसे नेड़े होके सुनते हैं कि मतलब आज हमने सोचा कि चलो नहीं बनाते हैं और गुरुजी खुद आए हैं और वो ऐसे लंगर प्रसाद दे के ब्लेस करके गए हैं।
सो अनंतम शुक्राना गुरु जी का। आपके मन के छोटे छोटे, मैंने कहा ना, भाव भी गुरु जी पढ़ लेते हैं, बिल्कुल नेड़े होके सुनते हैं। तो हमें हमेशा गुरु जी को क्या करना चाहिए? सिर्फ शुक्राना, सिर्फ खुश होके बस, क्योंकि गुरु जी के साथ एवरीडे खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। और आप यकीन मानिए कि अगर ऐसा कोई ऐसा कोई भी you know कोई भी लाइफ में कुछ भी चल रहा है, कोई प्रॉब्लम किसी की चल रही है, कोई इशू चल रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो कब गुरुजी उसको टर्न कर दें, कब गुरुजी उसको आ, कहते हैं ना कि अपनी ब्लेसिंग्स में बदल देंगे, वो खुद को नहीं पता चलेगा आपको। सो, हमेशा शुक्राना, ऑलवेज ऑलवेज शुक्राना, हर पल में। और मैं ये खुद भी सीख रही हूँ हर पल, हर आ, मतलब हर चीज़ में। अगर कोई अगर आपको कुछ लगता भी है कि साम मतलब आप इस सिचुएशन में डील नहीं कर पा रहे हो या आपको, तो आप गुरुजी के ऊपर छोड़ दो कि नहीं गुरुजी हमें पता है कि आप जो करोगे हमारे लिए अच्छा ही करोगे, या हो सकता है कि ये जो सिचुएशन आई है ये हमें कुछ सिखाने के लिए आई है, कुछ बताने के लिए आई है, और ये आप ही का कोई वे है जो आप हमें समझाना चाहते हो। तो लख लख शुक्राना गुरु जी का। गुरु जी का जो ऑरा है वो हम क्या क्या ही बोलें। जैसे फर्स्ट टाइम जब मैं डुगरी मंदिर गई थी तो उस टाइम क्या हुआ था, बहुत सारे वहाँ पे लोग होते हैं, बहुत सारे, मुझे नहीं पता था। मैं डुगरी मंदिर गई फर्स्ट टाइम जब, तो आ, हमें लगता है कि हम ना सबसे आ, कहते हैं कि हमको लगता है कि हम सबसे ज़्यादा गुरुजी को मानते हैं, हम सबसे ज़्यादा गुरुजी को विश्वास करते हैं, गुरुजी तो हमारे हैं, मतलब हम हक जताने लग जाते हैं, you know. तो अब क्यों गुरुजी के साथ ना कहते हैं ना कि आपका जो रिलेशनशिप हो जाता है, it's like कि क्या बोलूँ, फ्रेंड भी वही हैं, गाइड भी वही हैं, माता पिता सब लाइक क्लोजेस्ट। तो मेरे को मतलब Guruji is everything for me, everything. मतलब हम कहते हैं ना कि हम अपने माता पिता से भी बातें नहीं डिस्कस कर पाते जितनी हम अपने मन की बात गुरुजी से डिस्कस करते हैं, तो वो रिश्ता हो जाता है हमारा। तो तो हमें हम इतना क्लोज हो जाता है ना रिश्ता जब हम घर में होते हैं, लेकिन जब हम घर से बाहर निकलते हैं ना तो हमें ऐसा लगता है कि घर तक तो ये लगता है कि मुझे, मैं अपनी बात कर रही हूँ कि गुरुजी तो ना मेरे हैं, गुरुजी हमारे हैं, लेकिन ये मैं अपनी बता रही हूँ बात संगत जी। तो जब हम गए ना पहली बार डुगरी, तो जब मैंने वहाँ पे देखा हमारी कार थी और उसके आगे पता नहीं ऐसे लग रहा था कितनी हज़ारों गाड़ियाँ हैं और कितने लोग आए हुए हैं, कितने लोग आए हुए हैं, कितने लोग आए हुए हैं, बहुत सारे लोग आए हुए हैं।
तो उस टाइम मैंने गुरुजी को ना देखा और गुरुजी को ना सॉरी बोला। और मैंने गुरुजी को बोला कि गुरुजी मैं तो ये सोच रही थी कि मैं ही आपको सबसे ज़्यादा मानती हूँ, आप मुझे प्यार करते हो। मन में ऐसे, क्योंकि हमारे में बचपना होता है ना कई बारी, तो हम ऐसे सोचने लग जाते हैं। तो आ, फिर क्या हुआ जी कि आ, मेरा मन ना थोड़ा सा ऐसे उदास सा हो गया, ऐसे मैं मुँह मुँह करके मतलब ठीक है आ, कि मतलब मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए था, या मैं आप कैसे सोच रही हूँ, या ये है या वो है। अच्छा जी, जब गुरु जी के जब हम अंदर गए डुगरी मंदिर, जब अंदर दर्शन के लिए पहुँचे हॉल में, तो वहाँ पे आप बिलीव कीजिए, तो मैं गुरुजी की तरफ जैसे जैसे ही एंटर की ना, मन में ऐसे भाव चल रहे थे कि गुरुजी अब आप मुझे माफ़ कर देना, अब मुझे क्षमा कर देना, कि मन में पता नहीं कैसे कैसे भाव आ रहे हैं। और जब मैंने नज़रें उठाई और जब गुरुजी की तरफ देखा, आप यकीन मानिए संगत जी, ऐसा लग रहा था जैसे गुरुजी बात कर रहे हैं। जिस कलर का आ, आ, मतलब जो गुरुजी का जो चोला था उस दिन, और सेम उसी कलर का ना सूट था मेरा। तो जैसे ही मैंने नज़रें उठाई, सब जगह वही कलर, वही वही कलर था। तो गुरुजी का जो आंसर देने का जो तरीका होता है, और ऐसे लग रहा था गुरुजी बात कर रहे हैं और गुरुजी बोल रहे हैं कि कोई बात नहीं, मैंने तुझे माफ़ कर दिया, चिंता मत कर, इतनी छोटी बात को मन पे मत लिया कर। मतलब लख लख शुक्राना गुरुजी का। अभी भी मुझे याद है, मतलब थोड़ा सा ठंड, I think ठंड का मौसम था, और वेलवेट का ही गुरुजी का चोला था, और मैंने वेलवेट का ही शनील का ही सूट पहना हुआ था, और वो भी I think dark burgundy सा कलर था, और, और तो मैं मतलब मैं बिलीव नहीं कर पा रही थी। तो ऐसे छोटी छोटी मतलब जो हमारे मन में कहते हैं ना भाव आते हैं, वो गुरुजी बिल्कुल सॉर्ट आउट कर देते हैं, क्लियर कर देते हैं। और ये डेली होता है संगत जी, ये डेली होता है। अभी मैं परसों भी सत्संग में शेयर कर रही थी, क्या हुआ आ, कि मैं ना गुरुजी के लिए वो वाला आ, आ, गाना कहूँगी, भजन नहीं है ये गाना है, तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूँ। तो मैं किचन में खड़ी होकर गा रही हूँ, ना कुछ पूछा ना कुछ मांगा, तूने दिल से दिया जो दिया, ना कुछ बोला ना कुछ तोला, मुस्कुरा के दिया जो दिया। तो पता नहीं कहाँ से आ गया, मुझे लिरिक्स भी नहीं पता, और अभी भी शायद हो सकता है मैं गलत लिरिक्स बोल रही हूँ, मुझे कुछ नहीं पता। तो ऐसे ही किचन में खड़े होके आ, मतलब ये वाला लिरिक्स गा रही हूँ और गुरु जी को सुना रही हूँ, और ऐसे लग रहा था कि गुरु जी सुन रहे हो, मैं सुना रही हूँ। अच्छा चलो जी, ये ठीक हो गया, मैं अपना अंदर आ गई। उसके बाद शाम को अचानक से फेसबुक का पेज खोलती हूँ और फेसबुक पे सबसे पहले ऊपर आ, एक मैसेज आया होता है, उसमें शहनाज गिल वो जो एक्ट्रेस हैं वो वही वाला सॉन्ग गा रही होती है, और संगत जी वही चार लाइंस, वही चार लाइंस जो गुरुजी बुलवा रहे थे, जो सुनना चाह रहे थे, वही चार लाइंस, और वहाँ पे साथ, साथ में गुरुजी का स्वरूप बना हुआ। मतलब जो शहनाज गिल थी वो, वो चार लाइंस गा रही थी और वहाँ पे साथ में गुरुजी का स्वरूप और गुरुजी के ग्रुप में ही। तो आप क्या, मतलब हम क्या एक्सपेक्टेशंस रखें, क्योंकि गुरुजी महाराज हमारे मन के भाव भी पढ़ लेते हैं, मतलब इतना क्लोज होके आप कहीं छुपा नहीं सकते हैं अपने मन के भावों को, चाहे वो आपके लिए है चाहे वो किसी के लिए है। You have to be very very honest with Guruji, बिल्कुल ऑनेस्ट ट्रुथ, क्योंकि गुरुजी यहाँ बैठे हैं, अंदर बैठे हैं। आज ही सुबह गुरुजी एक थॉट मन में डाल रहे थे, कहते हैं जब एक, कहते हमें नहीं पता, कहते तुम्हें पता है गुरुजी, उस लाइक टेलिंग, कहते तुम्हें पता है कि इंसान कहाँ से आता है, कहाँ से जन्म लेता है, कैसे you know, और कैसे शुरुआत होती है, ठीक है, कैसे वो धीरे धीरे एक आ, मतलब मदर कैरी करती है बच्चे को, कैसे वो बड़ा होता है, ठीक है, कैसे क्या होता है, ये कहाँ से आती है। कहते it's all, कहते ये सोल होती है, कहते ये सब कुछ तो कहते एक जैसे कहते हैं ना बॉडीज़ होती हैं, लेकिन बाकी सब क्या है, सो, सोल्स हैं, जहाँ से आए हैं वहीं पे जाना है, जहाँ से आए हैं वहीं पे जाना है। तो हमें कहाँ फोकस करना है, हमें सिर्फ वहीं फोकस करना है। ये जो ह्यूमन चोलाज हैं, ये जो हम मतलब ये कहते हैं ना मतलब शरीर है, तो मेन कहाँ है, मेन ध्यान जो हमारा है वो सिर्फ हमारे गुरुजी महाराज पे, सिर्फ और सिर्फ। जब हम सोचना शुरू कर देंगे ना, जब हम गुरुजी से कनेक्ट करना शुरू कर देंगे, because Guruji is divine light, Guru, Guruji source हैं, वो सोर्स हैं, वो एक लाइट है, कहते हैं ना शिव है, सब कुछ सृष्टि तो वहीं से शुरू होती है। हमें थोड़ी ना पता है कि कहाँ से सब कुछ शुरू हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। तो जब हम बैठ जाएंगे, जब हम सोचेंगे, तो हमें, हम लोग कहते हैं ना बस खो जाएंगे। तो कई बार ऐसा ही होता है कि जब मैं बैठती हूँ तो मैं खो जाती हूँ। तो गुरु जी is divine light, वो, वो तो हर जगह हैं, वो तो हर, कहते हैं मैं तो किसी भी रूप में आ जाता हूँ, मैं तो गुरु जी बटरफ्लाई के रूप में आते हैं, गुरु जी मोर के रूप में, गुरु जी किसी भी रूप में, पैरट के रूप में, किसी भी रूप में। कितनी बार, कितनी बार, अब उस दिन मैंने एक सत्संग शेयर किया था आ, कि मैं पता नहीं मार्केट गई थी और मार्केट से वापस आ रही हूँ और बिल्कुल मेरे जैसे ये देखिए संगत जी, ये घर है ना हमारा, और साथ वाला प्लॉट खाली पड़ा हुआ है, मतलब ये दीवार है और उसके पीछे कुछ नहीं, खाली पड़ा है। तो नीचे ऐसे गुरुजी का स्वरूप सेम नीचे जो लगा हुआ है, ये ऊपर, ऊपर है, ठीक है, फर्स्ट फ्लोर है ये जहाँ ऑफिस है। तो मैं उस दिन आ रही थी और क्या हुआ, अचानक से मेरे सामने से ना एक वो बगला नहीं होता वाइट कलर का, आ, उसको नहीं पता मुझे क्या बोलते हैं, क्रेन बोलते हैं शायद। तो वो ना एकदम से अचानक खेतों में जो घूम रहे होते हैं, तो अचानक से ना वो मेरे सामने से बड़ा ही, बड़े ही जैसे कोई बुजुर्ग नहीं होते, मतलब गाड़ी मेरी बहुत स्लो ही थी और वो आराम से ऐसे निकल के गया और मैंने गाड़ी को स्लो कर लिया कि let him cross, और वो निकल गया। और निकल के वो हमारे प्लॉट पे इधर, आप यकीन मानिए मैंने ना वो वीडियो बनाई है और वो धीरे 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 पता नहीं कहाँ से वो गुरुजी महाराज की इस वॉल पे, जहाँ पे गुरुजी का स्वरूप नीचे लगा हुआ है, सेम ऐसे ही, और वो गुरुजी के इस वॉल के पास बिल्कुल आके वो खड़ा हो गया। अब मुझे क्यूरो-, क्यूरोसिटी थी कि वो अब क्या कर रहा है, अब वो मतलब कौन है, ठीक है। तो गुरुजी महाराज की ना वो जो बॉल है ना उस पर उसने क्या किया संगत जी, धीरे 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 अपने आप को झुकाया, टच किया ज़मीन को, और पता नहीं वो अपनी क्या वो, अ, मतलब, अ, बोल रहा था या क्या, मुझे नहीं पता। वो जो बर्ड ऐसे लग रहा था कि जैसे कोई कम्युनिकेशन चल रही है, और मैं बहुत ध्यान से नोटिस करी जा रही हूँ, वहाँ कोई और नहीं है, कुछ नहीं है वहाँ, ना कोई पंछी ना कोई जानवर की किसी के पीछे भाग के आए, और ऑब्वियसली कि अगर कोई जानवर होता तो वो भाग जाता है ना, कुछ नहीं था वहाँ। और उसने धीरे धीरे करके ऐसे माथा टेका और ऐसे देखता रहा कितनी देर, और फिर मुड़ा और उड़ गया। तो संगत जी ये हमें नहीं पता होता कि गुरुजी, अ, जहाँ बैठ जाते हैं, जहाँ बैठ जाते हैं ना, वहाँ पे कहते हैं जंगल में मंगल कर देते हैं। और ये हमारे साथ साक्षात हुआ है, ये हमारे साथ हुआ है। इसका भी मैं आपको सत्संग सुनाती हूँ। <clears throat> क्या हुआ जी, अ, कि हमारा जो घर, जब हम लोग यहाँ पे आए थे संगत जी, बहुत जब जिस घर में मैं रह रही हूँ अभी, तो यहाँ दूर दूर तक कुछ नहीं था, और मैं बहुत ज़्यादा ना, बहुत ज़्यादा इस बात को लेके बहुत परेशान होती थी, टेंस्ड होती थी कि यहाँ दूर दूर तक कुछ नहीं है, मुझे अच्छा नहीं लगता, बिल्कुल भी नहीं। और जब गुरुजी का, अ, कहते हैं ना, गुरुजी ने चरण डाले यहाँ पे, जब गुरुजी यहाँ पे आए, आप यकीन मानिए आज आप यहाँ पे कभी विजिट करेंगे ना, मैं कह रही हूँ कि एवरीवेयर अराउंड, अ, मतलब लाइटों से लेके स्ट्रीट लाइट्स तक लेके और जो भी अराउंड, मतलब जो भी गेटेड, मतलब पूरी एक इतनी सुंदर और इतनी क्लीन एक उन्होंने जैसे कहते हैं ना एक सोसाइटी रेडी करवा दी गुरुजी ने। मतलब जहाँ गुरुजी विराजमान हो गए वहाँ पे उन्होंने अपनी संगत का ख्याल करना ही करना है, हर रूप में, हर रूप में। घर का मतलब अब गुरुजी घर में विराजमान हो गए तो ऐसा होता है कि हमें कुछ टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि गुरुजी को पता है कि कब क्या करना है, कौन सा कोना खराब है, कौन सी दीवार पेंट होनी है, कौन से पर्दे चेंज होने हैं, दरवाज़ा ठीक होना है, क्या होना है, वो सब गुरुजी को पता है, हमें कुछ नहीं पता।
सब गुरुजी को पता है, गुरुजी नोज एवरीथिंग। और, और उसकी हर टाइमिंग है, उसकी हर चीज़ की टाइमिंग है कि अब इस चीज़ का वक्त है, अब इस चीज़ का वक्त है। तो टेंशन वाली, अब जैसे देखिए सबसे पहले गुरुजी को पता था कि इसको ऑफिस की ज़रूरत है, इसने अपना काम करना होता है ये, क्योंकि नीचे you know हाँ टेस्ट ज़रूर, ये मैं बात ज़रूर कहूँगी कि आ, कहते हैं ना कि आ, जब आप गुरुजी को आ, मतलब गुरुजी जब लाइफ में you know आपको संभालते हैं, गुरुजी का तरीका होता है, वो टेस्ट करते हैं आपको, वो देखते हैं कि कहीं ये कच्चा बेर तो नहीं है। गुरुजी कहते हैं ना कि मैं पहले पेड़ वो टहनी को हिला देता हूँ, जो तो जेड़े तक कच्चे बेर है तो डिग जाते हैं, है ना, और जो पके हुए होते हैं उनको फिर से मैं एक बारी देखता हूँ कि कहीं वो फिर मतलब कुछ रह तो नहीं गया, और फिर उसके बाद कहते हैं मैं उनको नींबू की तरह निचोड़ता हूँ, फिर टेस्ट पास होता है। तो जो टेस्ट क्लियर होता है, ठीक है ना, कि हमारे मन में कि गुरुजी ये करते हैं, तो ऐसे ही होता है कि गुरुजी ने पहले गुरुजी परीक्षा लेते हैं कि देखता हूँ कि ये मतलब मेरी परीक्षा में सफल होता है कि नहीं होता है। और वही चीज़ हुई, वही चीज़ हुई कि गुरुजी ने पहले सब जगह, पहले मेरा नीचे ऑफिस होता था, बड़ी प्रॉब्लम होती थी, बहुत प्रॉब्लम होती थी, और मतलब कभी कुछ कभी कुछ, कभी कोई आ जाए, कभी कोई आ जाए, ठीक है। सबसे पहले गुरुजी ने ऊपर ऑफिस रेडी करवाया, उनको पता था कि इसको ज़रूरत है, उनको पता था कि इसको यहाँ पे you know अपना बैठ के जो भी काम करना है। तो गुरुजी को सब पता है। हम सोचते थे आ, कि हम अपना घर ना थोड़ा सा बाहर बाहर से ना हल्का फुल्का रेनोवेट करवा लेते हैं आ, कि ठीक है, मतलब बाहर से थोड़ा बहुत। अब ये गुरुजी को पता है कि उन्होंने अंदर से पेंट करवाना है, कि उन्होंने क्या क्या चेंज करवाना है, ये सब गुरुजी को पता है, हमें कुछ नहीं पता, और करवाएंगे भी वही। तो जब हम, जब हमने कुछ करना ही नहीं है, हमने सिर्फ एक ही काम करना है कि गुरुजी जो आपको मंजूर हो, जब आपको मंजूर हो, और शुक्राना गुरुजी, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, सारी संगत मिलके सिर्फ एक ही बोलिए। देखिए कहते हैं कि जब हम सब जुड़ते हैं ना, कलेक्टिव जिसे कहते हैं कि हम सब जब एक साथ होते हैं और जब हम अपने गुरु जी के चरणों में हाज़िरी लगाते हैं, जब हम अपने गुरु जी को नमस्कार करते हैं, तो कहते हैं कि वो अरदास गुरु जी तक ज़रूर पहुंचती है। तो अरदास क्या करनी है कि गुरु जी हमें अपने चरणों में रखिए और आपको जो मंजूर हो हमारे लिए, जो आप सोचते हैं हमारे लिए अच्छा है, आप वही कीजिए। तो गुरु जी बहुत खुश होते हैं। क्यों? क्योंकि गुरु जी को ये पता है कि हाँ ये जो मेरी संगत है वो मुझ पर भरोसा करती है बिल्कुल। तो शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना। और अगर मुंह से कुछ गलत कुछ, कुछ भी निकल गया होगा, हालांकि गुरु जी बुलवाते हैं, जो भी बुलवाते हैं वो ही बुलवाते हैं, मुझे कुछ नहीं पता है।
तो कंचन आंटी जय गुरु जी। और गुरु जी अब आज्ञा है आपकी, तो अब हम नेक्स्ट टाइम और सत्संग शेयर करें। और संगत जी नेक्स्ट टाइम गुरु जी जब आज्ञा देंगे तब हम अपना सत्संग शेयर करेंगे कंचन आंटी। और सबको जय गुरु जी, सबको अनंतम अनंतम शुक्राना। बाकी सबको भी जो जो जुड़े हुए हैं, Neetu aunty, Mini aunty, Kanchan aunty, Seema aunty, सबको जो भी संगत जुड़ी हुई है, शुक्राना आपका जुड़ने के लिए, बहुत बहुत अनंतम शुक्राना जुड़ने के लिए। और सत्संग को शेयर भी कीजिए, ये भी तो एक सेवा ही है ना कि आप सत्संग सुनिए और आप उसको प्लीज़ आगे शेयर भी कीजिए, ज़रूर शेयर कीजिए, ये भी एक सेवा होती है। क्यों? क्योंकि देखिए जिसके कानों में भी पड़ेगा, जो भी सुनेगा, क्या पता उनके लिए उसमें कोई मैसेज हो। तो बस हमें तो अपने सिर्फ गुरु जी की वड्याई करनी है और उनको शुक्राना बोलना है। तो आज हम अपना जो सत्संग है अब वो हम यहीं पे विराम लेंगे <laughs> और फिर नेक्स्ट टाइम मिलेंगे। तो सबको जय गुरु जी और सारी संगत को शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी।